जय स्री कृष्णा राधे राधे दीप ज्योति पर ब्रह्म दीप ज्योति जनार्धन दीपो हरती में पापम संध्या दीपम नमस्तुते तो जोति सास्र में ऐसी परंपनाय चली आ रही है और जिसके पीछे तात्विक और बेग्यानिक दोनों रह से चिपे हैं तो भारती संस्कृति में दीप जलाने यानि की जोत जलाने का बड़ा महत्व है क्योंकि दीपक के बेगार हर सुबकार अधुरा माना जाता है हर बिस्तार से बताएंगे लेकिन उसके पहले दीपक में कौन सी बत्ती जलाने चाहिए गोल या लंबी अगर गोल जलाएं तो कौन से देवी देपता को परसंद करने लंबी जलाएं तो किन को परसंद करने और भूल कर भी गोल बत्ती कब न जलाएं वरना जीवन में लक्ष साम होने वाली पूजा में आप दोनों ही समय दिपक जलाते होंगे तो ऐसे में सास्त्र कहता है कि दिपक की लौ किस दिशा में हो इसका विसेश नियम है क्योंकि पंच तत्तों में दिपक को अगनी का प्रतीक माना जाता है और दिपक जला कर हम किसी भी काम में अगनी को साक्षी बना लेते हैं पूजा भी करते हैं तो अगनी को साक्षी बना कर फिर पूजा करते हैं जोति सास्त्र में जो कृतिका नच्छत्र है उसको अगनी का प्रतीक माना गया है और कृतिका नच्छत्र के देवता सुर्य है और इनके रासी के स्वामी सुक्र है लेकिन जोतिसास्त के नुसार 27 नच्छत्रों में यह तीसरा नच्छत्र अगनी पुंज अर्था दीपक है यानि जो कृतिका नच्छत्र है वो दीपक है और अगनी को त्रिमुखी कहा गया है भगवान सिव के तीन नेत्र है पहला सुर्य दाहिना नेत्र और जो वाय साइट का नेत्र है वो चंद्रमा है और जो तीसरा नेत्र है वो अगनी है तो मानेता है कि सिव ने ब्रंभा और विश्नु को अपनी सर्वोचता सिद्ध करने है तू खुद को महादीपम के रूप में परिवर्तित कर ल तीन दीपक जला कर प्राठना करने का बिधान है। जब आप कोई विसेश मनुकामना पूर्ती के लिए सिवजी के पास जाएं तो तेल के तीन दिया जलाएं और तीनों ही दीपक आप कोई भी तेल का तेल या सरसों का तेल का जला सकते हैं। इस दीपक में गोल बाती जीएगा। अगर कोई विसेश मनुकामना हो तो तीन दीपक त्रिलोक, त्रिदेव, त्रिदेवी, त्रिभुवन और त्रिगुनकारी कहें गये हैं। सिबलिंग के निमित दीपक जलाने से सरवाधिक फल मिलता है। दूर होते हैं दुख दरिता और दुरभाग्ये। तो उसके पहले हम आगे बढ़ें। तो हम आप जैसे बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि जैसे हमने कहा कि कृतिकार नच्छत्र को दीपक से दुलना किया गया है या वो दीपक अगनी है। तो ऐसे में हर रासी के नुसार अपनी रासी के नुसार भी आप दीपक जला स मिलाकर दीपक जलाएं। अगर आपकी रासी मिथुन है तो कांसे के दिये में गाय का घी डालकर दीपक जलाएं। करक रासी है आपकी तो गाय के घी में चंदन का इत्र डालकर दीपक जलाएं। अगर सिंग रासी है तो ताड के तेल का दिया जलाएं सिबलिंग के पास औ तो गाय के घी में सिंदू डाल कर दीपक जला है सिंदू जादा नहीं डाला है तो थोड़ा असर नाम का आप कुंकुं भी यूज कर सकते हैं अगर आपकी रासी धनू है तो सुज मुख्य के तेल का दिया चलाएं सिवलिंग के सामने अगर आपकी रासी मकर है तो आप तिल के तेल का दिया जलाएं सिवलिंग के सामने और अगर कुम रासी है तो सरसों के तेल का दिया जलाएं सिवजी के सामने और मीन डासी है तो गाय के घी में केसर डाल कर दिया जलाएं सारी मनोकामना इस तरह से दीपक जलाने से पूरी हो जाती है तो चलिए, अब हम असली मुद्दे पे आते हैं, हमने जो आपसे वादा किया है, कि गोल बत्ती कब भूल कर भी नहीं ले जाना ना चाहिए, देखिए, सबसे पहली बात, जब आप दिया जलाते हैं, भगवान को परसंद करने, तो जब आप भगवान स्री हरी विश्नु, भ लदी पूर्ण हो जाती है, तो यहाँ पर आप गोल बत्ती डाल सकते हैं, और आप इसमें लॉंग डाल सकते हैं, कोई दिकत नहीं है, लेकिन जब आप माता की पुझा करते हैं, जैसे मा दुरुगा है, मा लक्षमी हैं, मा काली हैं, तो आप जो देवी की पुझा है ना, इसमें लंबी बत्ती लगाए जाती है, जैसे आप लाल धाके की बत्ती लगा सकते हैं, लंबी बत्ती में रूई की बत्ती लगा सकते हैं, तो लेकिन सिंगल बत्ती रूई की मतलीजेगा, लंबी बत्ती में, दो बत्ती एक साथ करके उसको मोर कर भी जलाईए, एक बत्ती या कुवां के पास या फिर आप मुख्य दरवाजे के बाहर दिया लगाते हैं तो ये पित्रों के लिए होता है जब आप पीपल की नीचे दिया जलाते हैं तो ये भी पित्रों के लिए होता है तो जब आप पितर देवों की निमित दिया जलाईएगा तो इसमें लंबी बत्ती लगाईएगा गोल बत्ती मत लगाईएगा गोल बत्ती सिर्फ सिवजी भगवान विश्णू यानि देवों के पूजा में गोल बत्ती यूज़ता है लेकिन जब आप पित्री दुखों प्रशन न करना चाहते हैं अगर आप गोल बत्ति लगा दीजिए गा तो लक्ष्मी नहीं टिकेगी उल्टे पैर वापस चली जाएगी क्योंकि देखे सबसे पहली बात तो लम्भी बत्ति देवी की पुजा में यूज होती है और पित्रों की पुजा में आप लंभी बत्ति ही लगानी है गोल बत्ति लगाएंगे तो लक्षमी स्थिर नहीं रहेगी लक्षमी नाराज हो जाएगी इसलिए आपको ये प्रियास करते रहना है कि आपको गोलबत्ती पितर देवों के पूजा में नहीं लगाना वरना पैसे पानी हो जाएंगे कहने का ताथ परे कि आप कमाएंगे तो सो टका पर भी 200 पिया होगा तो यहां पर आपको इस बात का ध्यान रखना है तो आप नियमित रूप से जब सिब्जी की सिब्लिंग के पास आप जाते हैं अभी तो दियावाती करी रहे होंगे तो आप कोशिस करना है आपको कि गोली बत्ती का दिया जलाए तो मनोकामना सिगर पूर तो आप जब भगवान की पूजा करें, तब उसमें लॉंग डालें, यानि कि देवी की पूजा में देवताओं की पूजा में लेकिन जब पित्री देवों के निमीत आप दिया जलाएंगे तो उसमें काला तिल डाल दीजिएगा काली उड़त डाल दीजिएगा कोसिस करें तिल डाले के जादा नहीं एक दो दाने इसी से पित्रदेप संतुष्ट हो जाते हैं क्योंकि साम में उनके निमित दिया जलाने से ना उनके रास्ते में रौस्ट नी होती है उनके कस्ट कम होते हैं इसल